Hello friends, PRABHAT SOLUTION में आपका फिर से स्वागत है। अगर आप किसी भी राज्य की पॉलिटेक्निक एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। तो आज का हमारा टॉपिक है गति के समीकरण, यानी कि इक्वेशन ऑफ मोशन। अब देखते हैं, यदि कोई वस्तु u वेग से चलना प्रारंभ करती है तो वह t समय पश्चात इसका वेग v हो जाता है। वस्तु का त्वरण अगर स्मॉल a है तथा वस्तु द्वारा चली गई दूरी s है तो निम्नलिखित तीन संबंध प्राप्त होते हैं। कहने का मतलब क्या है, अगर कोई वस्तु शुरुआत से चल रहा है तो उसका स्मॉल u वेग मान लेते हैं। अगर फिर क्या है, जितना समय तक वो चल रहा है तो t समय मान लेते हैं, और अंतिम उसका अगर हम बोले तो v हो जाएगा। त्वरण अगर बोले तो ये आपका स्मॉल a हो जाएगा। त्वरण मीन्स होता है आपका एसेलरेशन। तो क्या क्या हमें मिलेगा, तो v equal to u plus A T मिलेगा। दूसरा आपका s equal to U T plus half A T square मिलेगा। थर्ड हमको मिलेगा v square equal to U square plus two A S. ये जो आपका इक्वेशन है ये इक्वेशन ऑफ मोशन कहलाता है, गति के समीकरण। देखिए लास्ट टाइम क्या हुआ था, mp PPT में और CGPPT में इनके क्वेश्चंस फिजिक्स में न्यूमेरिकल टाइप्स के बहुत सारे मिले थे, इसलिए इस टॉपिक को अच्छे से समझना बहुत ही ज़रूरी। तो अब बोलता है किसी वस्तु द्वारा एनवे सेकेंड में चली गई दूरी। अगर आपको कोई वस्तु देता है, बोलता है पाँच सेकेंड बाद ये कितना दूरी तय करेगा, तो वहाँ पे आपको जो फॉर्मूला लगेगा S N equal to U plus half A two N minus one. देखिए यहाँ पे u क्या है आपका प्रारंभिक वेग है, a क्या है आपका त्वरण जिसको एसेलरेशन बोलते हैं, n आपका क्या है जितना आपको टाइम देगा t सेकेंड जो आपको देगा, पाँच सेकेंड चार सेकेंड, तो वहाँ पे जो चार पाँच की जो डिजिट वैल्यू होगी वो यहाँ पे आपको पुट करना है। और s आपका क्या है, ये डिस्टेंस है, कितना दूरी जो चली है वो आपको जो बताना है। अब है आपका गुरुत्व अधीन गति यानी मोशन अंडर ग्रेविटी। इसका मतलब ये है कोई चीज़ को अगर आप वस्तु को ऊपर फेंकते हैं या वो वस्तु को आप नीचे फेंकते हैं किसी ऊपर बिल्डिंग से जा करके, तो उसमें जो आपका क्या होता है जी का जो इफेक्ट होता है उस टाइप के जो मोशन होगा यहाँ पे उसी के बारे में बात करेंगे। तो ए नंबर हमें देखना है ऊपर की ओर गति के समीकरण यानी कि इक्वेशन ऑफ अपवर्ड मोशन। तो इसमें भी आपको तीन मिलेगा इक्वेशन। वो इक्वेशन में आपको क्या है, वहाँ पे जो प्लस था इससे पहले वाले में, देखिए यहाँ पे जो आपका प्लस है इन सब में क्या हो जाएगा, माइनस लगेगा। जब आपका ऊपर के लिए देखना है, कोई भी वस्तु को आप ऊपर फेंकेंगे, गेंद को ऊपर फेंकेंगे, जो भी चीज़ को आप ऊपर फेंकेंगे, तो वहाँ पे आपका ये जो प्लस साइन है वो पूरा माइनस हो जाएगा। और आपका चेंज होगा एक और चीज़ एसिलरेशन, जिसको हम बोलते हैं त्वरण। यहाँ पे जो ए है वहाँ पे आपका ग्रेविटी का काम होगा, तो वहाँ पे जी लग जाएगा, तो वहाँ पे आपका काम होगा एसेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, मतलब कि गुरुत्वीय त्वरण। स्मॉल जी का जो वैल्यू होता है 9.81, वही आपको वहाँ पे लगाना रहता है। तो देखिए पहला नंबर यहाँ पे इक्वेशन आपका बनेगा v equal to U minus G T. Second number आपका इक्वेशन बनेगा h equal to U T minus half G T square. और थर्ड नंबर आपका बनेगा v square equal to U square minus two G H.
यहाँ पे जो आपका एस था डिस्टेंस, वो आपका यहाँ पे एच का काम करेगा, जो कि आपका हाइट होगा। अब है आपका नीचे की ओर गति के समीकरण, इक्वेशन ऑफ डाउनवर्ड मोशन। तो देखिए यहाँ पे जो आपका प्लस साइन है वो पूरा सेम रहेगा, बस आपका जो ए है वो जी में कन्वर्ट हो जाएगा। तो फर्स्ट नंबर आपका होगा v equal to u plus g t, second number आपका होगा h equal to u t plus half g t square, third number आपका होगा v square equal to u square plus two g h. अब बात करते हैं इससे रिलेटेड क्वेश्चन के बारे में। तो फर्स्ट है हमारा, कोई वस्तु विराम अवस्था से चलना प्रारंभ करता है, यदि त्वरण 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर हो तो 10 सेकंड में वस्तु द्वारा चली गई दूरी कितनी होगी। कहने का मतलब ये है कोई वस्तु रुका हुआ है, ठीक है, और वहाँ से उसको चलाते हैं और उसका एसिलरेशन कितना है, 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है, ठीक, और 10 सेकंड के बाद वो कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर लेगा, चल लेगा, वो हमें बताना है। तो ऑप्शन ए बोलता है 95 मीटर, ऑप्शन बी बोलता है 85 मीटर, ऑप्शन सी बोलता है 100 मीटर, या ऑप्शन डी 120 मीटर। तो देखिए इसका जो आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए जाएगा 95 मीटर। कैसे हुआ? तो u आपका क्या हो जाएगा, जीरो। क्यों जीरो हुआ? क्योंकि वस्तु क्या है, विराम की अवस्था में है, मतलब रुका हुआ है, तो प्रारंभिक वेग उसका क्या होगा, जीरो। अब आपको डिस्टेंस निकालना है तो आपको ये फॉर्मूला लगाना है, एस एन इक्वल टू आपका क्या होगा, u plus one by two a two n minus one. तो यहाँ पे एस एन आपको निकालना है, इक्वल टू आपका यू आपका हो गया जीरो प्लस एक बटे दो इंटू ए आपको त्वरण कितना दिया, एसिलरेशन टेन दिया है वो हो गया, इंटू टू एन आपको कितना सेकंड में निकालना है, तो दस सेकंड में क्वेश्चन में बोला है, तो यहाँ पे दस का मल्टीप्लाई करेंगे माइनस वन। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये सॉल्व होगा तो पाँच आएगा और ये सॉल्व होगा तो उन्नीस आएगा। इसको आप जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो 95 मीटर आएगा, जो कि हमारा ऑप्शन नंबर ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एक वस्तु समान त्वरण के साथ चल रहा है, एक समय पर इसका वेग 10 मीटर पर सेकेंड है, 5 सेकेंड बाद इसका वेग 20 मीटर पर सेकेंड हो जाता है, तो 2 सेकेंड पूर्व इसका वेग था। तो क्वेश्चन पहले आप समझिए क्या बोल रहा है। क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि आपका जो एसिलरेशन है यानी त्वरण, वो आपका क्या स्टेबल है, एक समान है, ठीक है, वो आपका चेंज नहीं हो रहा है, ठीक। अब आपको बोलता है क्या है, इसका जो वेलोसिटी है, वेलोसिटी मीन्स आप ऐसे जनरल भाषा में बोलेंगे तो स्पीड, स्पीड जो आपका क्या था, दस का स्पीड था, फिर क्या हुआ पाँच सेकंड के बाद उसका स्पीड बीस का स्पीड हो गया, ठीक।
दो सेकंड पहले उसका क्या स्पीड था वही हमें बताना है। चूँकि यहाँ पे स्पीड नहीं पूछा है, वेग पूछा है। और वेग मतलब ये होता है कि स्पीड ही होता है, लेकिन एक प्रॉपर आपको क्या होगा, डायरेक्शन लेके चलना पड़ता है, तो उसी को हम वेग बोल, वेलोसिटी बोलते हैं। तो ऑप्शन ए जाएगा पाँच मीटर पर सेकेंड, ऑप्शन बी जाएगा छः मीटर पर सेकेंड, ऑप्शन सी जाएगा सात मीटर पर सेकेंड, या ऑप्शन डी जाएगा आठ मीटर पर सेकेंड। तो देखिए इसका जो आपका आंसर होगा बी नंबर जाएगा छः मीटर पर सेकेंड। कैसे हुआ तो आइए देखते हैं। त्वरण आपका होता है ए, ए इक्वल टू आपका होता है वेग में परिवर्तन बटे में समय अंतराल, यानी कि change of rate of velocity. तो आपका अंतिम वेग आपका 20, प्रारंभिक वेग आपका 10, ठीक है, और आपका कितना समय ले ले रहा है, 5 सेकंड आपका ले रहा है, तो 20 माइनस दस बटे में 5। सॉल्व इसको करेंगे तो 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर का एसिलरेशन यानी कि त्वरण आपको मिल जाएगा। अब यहाँ पे फार्मूला बनता है v equal to U plus A T. U यहाँ पे क्या रखना है, 10 मीटर पर सेकेंड। क्यों? क्योंकि आपको फर्स्ट में 10 मीटर पर सेकेंड दिया था, उसके बाद 5 सेकेंड में आपका 20 हुआ है, तो u आपको 10 लेना है। तो कितना टाइम का आपसे पूछा है, तो 2 सेकेंड पहले का पूछा है, 20 आपका 5 सेकेंड बाद का वैल्यू है और आपको बताना है उसके 2 सेकेंड पहले का। तो देखिए, तो यहाँ पे हम क्या लेंगे, t equal to minus two second. अब यहाँ पे क्या करेंगे, इस फॉर्मूले में पुट करेंगे तो v equal to आपका u की वैल्यू 10, माइनस कहाँ से आ गया, तो ये माइनस जो साइन t की वैल्यू है वही माइनस यहाँ पे हो गया। एसेलरेशन यहाँ पे 2 निकाले तो 2 हो गया और t आपका 2, तो माइनस का 2 t आगे हो गया। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका 6 मीटर पर सेकेंड आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पिंड 10 मीटर पर सेकेंड प्रारंभिक वेग से पृथ्वी के तल के ऊपर की ओर फेंका जाता है, वह अधिक से अधिक ऊंचाई कितनी ऊंचाई तक पहुंचेगा। आपको क्या करना है कि कोई भी आपको एक पिंड लेना है, वस्तु लेना है, उसका स्पीड जो आपका रहेगा 10 मीटर पर सेकेंड का रहेगा, ठीक है, और उससे आपको क्या करना है, पृथ्वी के तल के ऊपर फेंकना है, ठीक है। मान लीजिए कोई गेंद फेंक रहे हैं तो कितने हाइट तक वो गेंद ऊपर जा सकता है, तो वो आपसे पूछा है। तो ऑप्शन ए बोलता है 3 मीटर, ऑप्शन बी बोलता है 4 मीटर, ऑप्शन सी बोलता है 5 मीटर, या ऑप्शन डी 6 मीटर। तो देखिए इसका जो आपका आंसर होगा सी नंबर जाएगा 5 मीटर। कैसे हुआ तो देखिए we square इस आपका होगा formula U square minus two G H. अब यहाँ पे जी एच कहाँ से आ गया भाई, ए एच हमने अभी ए एस देखा था, तो यहाँ पे आपको ऊपर और नीचे जो आपका ग्रेविटी का प्रभाव है वो आपको लेकर के चलना है, जो हमने आपको बताया था। तो देखिए यहाँ पे जो सूत्र आपका यूज हुआ था, इन्हीं सूत्रों में से आपको क्या करना है, इस टाइप के क्वेश्चंस में आपको लगाना है। जब आपको ऊपर फेंकने के लिए बोलेगा तो ये लगाना है, और जब आपको नीचे की बात करेगा तो आपको ये फॉर्मूलेस को अप्लाई करना है। यहाँ पे आपको जी नहीं दिया है, आपको यहाँ पे फार्मूला में जी है, तो जी एक्चुअल में आपका 9.81 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है। लेकिन अगर आपको क्वेश्चन में गिवन नहीं है और आपको क्या है कैलकुलेशन में अगर हार्ड होता है, आपका फास्ट कैलकुलेशन नहीं है मेरी तरह, तो आप क्या करेंगे 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर आपको ले लेना है अप्रॉक्सीमेट। क्यों? क्योंकि इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। तो यहाँ पे अब आपको वैसे करके सॉल्व करेंगे। तो u आपको क्या दिया है 10, जहाँ से वो फेंक रहा है तो 10 मीटर पर सेकेंड आपका हो गया, तो उसका स्क्वायर तो स्क्वायर स्क्वायर हो गया, माइनस टू इंटू जी की वैल्यू 10 हमने मान ली है वो, इंटू आपका हाइट निकालना, कितने हाइट तक कोई भी बॉल या कोई भी वस्तु वो जाएगा, वो यहाँ पे एच हो गया। अब यहाँ पे आपका जीरो क्या है, v यहाँ पे जीरो हो गया। क्यों हो गया? क्योंकि वो वस्तु जितने हाइट तक जाएगा तो वहाँ पे तो वो रुक जाएगा ना, फिर वहाँ से वो नीचे आएगा, तो वो रुका मतलब उसका जो अंतिम वेग था वो आपका क्या हो गया, जीरो हो गया, क्योंकि वो वस्तु वहाँ पे रुक गया। अब वो वहाँ से नीचे आएगा ना कि और ऊपर जाएगा, इसलिए यहाँ पे v की वैल्यू ज़ीरो पुट किया गया है। तो यहाँ पे जीरो, टेन का स्क्वायर तो आपका हो गया हंड्रेड माइनस ट्वेंटी एच। अब यहाँ पे माइनस ट्वेंटी एच इधर जाएगा जीरो के इधर, तो आपका प्लस का ट्वेंटी एच हो जाएगा, और इधर बराबर के इक्वल यहाँ पे क्या बचेगा हंड्रेड। अब यहाँ पे एच में क्या हो रहा है ट्वेंटी इंटू कर रहा है, हंड्रेड की तरफ आएगा तो क्या होगा डिवाइड होगा, तो हंड्रेड बाई ट्वेंटी अगर आप करेंगे तो कितना आएगा आपका फाइव मीटर, जो कि आपका आंसर है option number C. Next question है, एक लड़का एक बिल्डिंग की चोटी से गेंद को छोड़ता है, वह चोटी से 10 मीटर नीचे 2 मीटर की ऊंचाई की खिड़की को पार करेगी, कितने समय में? पहले समझिए क्वेश्चन क्या कह रहा है। एक लड़का कोई बिल्डिंग पे खड़ा हो गया और बिल्डिंग के सबसे टॉपेस्ट पॉइंट पर, सबसे ऊंचाई पर वो पहुंच कर क्या करता है, एक बॉल को छोड़ता है। अब बॉल छोड़ने के बाद क्या होता है, 10 मीटर जस्ट उस टॉप के पॉइंट से 10 मीटर नीचे एक खिड़की है, उस खिड़की का ऊंचाई कितना है, 2 मीटर है, उस खिड़की की हाइट है। तो वो खिड़की के हाइट को 2 मीटर को कितने टाइम में पार करेगा, वो टाइमिंग हमें बताना है। तो ऑप्शन ए बोलता है point one three second, option B बोलता है point one five second, option C बोलता है point one six second, option D आपका पॉइंट वन सेवन सेकेंड। देखिए इस टाइप का क्वेश्चन क्या आता है, CGPPT में पूछा हुआ है छत्तीसगढ़ पॉलिटेक्निक एग्जाम में, ठीक है। प्रीवियस ईयर में अगर आप उठा के देखेंगे तो इस टाइप का क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। तो देखिए इसका जो आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए जाएगा पॉइंट वन थ्री सेकेंड।
तो बात करते हैं हुआ कैसे ये। तो देखिए ये आपका टोटल क्या है, एक बिल्डिंग है मान लीजिए, ठीक है। इस टॉप पॉइंट से क्या कर रहा है, कोई भी बच्चा गेंद फेंक रहा है और यहाँ से यहाँ तक के 10 मीटर के नीचे में क्या है, एक प्रकार का आपका विंडो है यानी खिड़की है। इस खिड़की की हाइट कितना दिया है, 2 मीटर। तो यहाँ से यहाँ तक का जो ट्रेवल करने में टाइम लगेगा इस 10 मीटर से नीचे और इस 2 मीटर तक आने में, मतलब यहाँ के 2 मीटर में कितने टाइम में वो ट्रेवल करेगा वही हमसे क्वेश्चन में पूछा है। तो लिखते हैं 10 मीटर गिरने में लगा समय तो टी वन सेकेंड हो गया। फिर लिखते हैं 12 मीटर गिरने में लगा समय तो टी टू सेकेंड हो गया। यहाँ तक गिरा तो 10 मीटर, यहाँ तक गिरा तो 12 मीटर। तब 2 मीटर की खिड़की को पार करने में लगा समय क्या होगा, 12 वाले में से 10 वाले को घटा देंगे, यानी ये आपका आएगा सेकेंड में, ठीक। तो T two minus T one second. अब यहाँ पे देखिए h equal to U T plus half G T square का आपको फार्मूला लगाना है, ठीक। यहाँ पे u का मान क्या होगा, ज़ीरो। क्यों ज़ीरो होगा, क्योंकि वो वस्तु कोई भी बॉल वो रखा था तो वो पहले तो स्थिर था, रुका हुआ था, मतलब प्रारंभिक उसका जो वेग था वो ज़ीरो होगा। तो यहाँ पे t से इंटू करेंगे ज़ीरो तो भी ज़ीरो प्लस आपका हाफ जी टी स्क्वायर। अब यहाँ पे देखिए एक बटे दो यहाँ पे जी में इंटू कर रहा है, यहाँ पे एच में जाके क्या करेगा, मल्टीप्लाई, तो ये आपका हो गया टू एच। अब यहाँ पे टी आपका है, ठीक है, इधर आपका जाएगा तो क्या होगा, रूट हो जाएगा, तो ये आपका टोटल रूट लग गया। अब यहाँ पे जी इसके साथ इंटू कर रहा है तो बराबर किधर जाएगा तो क्या होगा, डिवाइड करेगा, तो ये यहाँ पे क्या कर रहा है, डिवाइड कर रहा है। तो टी इक्वल टू आपका हो गया root two H by G. अब यहाँ पे हम जी की वैल्यू क्या लेंगे, नाइन पॉइंट एट वन के जगह ten metre per second square लेंगे। क्यों? क्योंकि 9.81 अगर लेते हैं तो उसका कैलकुलेशन जो होता है थोड़ा तगड़ा हो जाता है, हार्ड हो जाता है और हमें एक क्वेश्चन में इतना टाइम एग्जाम पे नहीं मिलेगा। अब देखिए टी वन इक्वल टू आपका हो गया, ठीक। तो इसी फॉर्मूले में क्या करेंगे, सारी वैल्यू को पुट करेंगे, दो आपका सेम हो गया, एच की वैल्यू टेन, क्यों? क्योंकि यहाँ पे ये टेन मीटर लिए, अपॉन में टेन, टेन ये क्या है आपका जी जो यहाँ पे लिए हैं दस मीटर पर सेकेंड स्क्वायर वो है। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो रूट टू सेकेंड आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आता है टी टू की वैल्यू, टी टू की वैल्यू क्या निकालेंगे, रूट टू इंटू एच की वैल्यू ट्वेल्व कहाँ से आया, तो ये आपका ट्वेल्व हो गया और आपका जी की वैल्यू टेन। सॉल्व करेंगे तो रूट में टू पॉइंट फोर सेकेंड आ जाएगा। अब यहाँ से आपको क्या निकालना है, टाइम निकालना है इस दो मीटर खिड़की को पार करने में, तो T two minus T one होगा, तो यहाँ पे लगाएंगे T two minus T one, तो root two point four minus root two. जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो पॉइंट वन थ्री सेकेंड आएगा और यही आपका आंसर है जो कि ऑप्शन नंबर ए है। अगर आपको रूट की वैल्यू को दशमलव में कन्वर्ट करना है, इस फॉर्म में कन्वर्ट करने नहीं बनता है, तो आप एक बार मुझे कमेंट करिएगा, तो मैं कोशिश करूंगा इसके लिए भी जल्द एक वीडियो बना दूं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो वस्तुएं हैं h1 और h2 ऊंचाइयों से एक साथ छोड़ी जाती है। आप कोई दो वस्तु को क्या करें, एक हाइट आप h1 ले लीजिए, एक हाइट आप h2 ले लीजिए, वहाँ से आपको दोनों वस्तु को छोड़ते हैं। उनके पृथ्वी पर पहुँचने के लिए समय में अनुपात क्या होगा? तो वो कितना देर में पृथ्वी में पहुंचेगा, उसमें जो भी समय लगेगा, उन दोनों के समय का जो रेशियो निकलेगा वो क्या होगा, जो अनुपात निकलेगा वो क्या होगा, यही हमें बताना है। तो ऑप्शन ए बोलता है H one by H two, option B बोलता है H two by H one, option C बोलता है रूट में H one by H two, या ऑप्शन डी रूट में H two by H one. तो देखिए इसका जो आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी जाएगा, रूट में H one by root H two. कैसे आया? तो देखिए एच इक्वल टू आपका इक्वेशन बनता है U T plus half G T square. यहाँ पे आपका u equal to zero, क्यों? क्योंकि दो वस्तुओं को वो गिरा रहा है अलग अलग हाइट पर, H one H two height पर, तो वस्तु आपका पहले तो स्थिर है, फिर वो गिर रहा है, फिर वो मोशन में आ रहा है, तो पहला उसका प्रारंभिक वेग क्या हो गया, जीरो, तो u equal to आपका जीरो। तो यहाँ पे आपका क्या होगा, यू टी की जगह आपका जीरो पुट होगा। तो देखिए एच इक्वल टू आपका क्या बना, हाफ जी टी स्क्वायर, बस यही आपका रहेगा, ये वाली वैल्यू जीरो हो जाएगा। अब यहाँ पे g क्या एक नियतांक है, इस फॉर्मूले में क्या अगर आप बात करें तो g और एक बटे दो ये दोनों क्या है, कांस्टेंट है, नियतांक है, जिनकी जो वैल्यू है वो स्थिर है। जिस चीज़ का भी वैल्यू अगर स्थिर है, कभी चेंज नहीं होता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, या तो कांस्टेंट बोलते हैं या हिंदी में बात करें तो नियतांक बोलते हैं। इसलिए हम लिख सकते हैं कि h जो होगा इस डायरेक्ट प्रोपोर्शनल टू क्या होगा, टी स्क्वायर। ये जो h है अगर आप प्रोपोर्शनल का चिन्ह लगाएंगे तो एक बटे दो और g यहाँ से रिमूव हो जाएगा, केवल टी स्क्वायर रहेगा। ठीक है, कहने का मतलब क्या है, h की वैल्यू बढ़ेगी तो टी की भी वैल्यू बढ़ेगी। अब यहाँ पे क्या है, टी स्क्वायर है, h के तरफ इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, रूट हो जाएगा, तो t is direct proportional to root h। अब लिखते हैं यदि h1 और h2 ऊंचाइयों से गिरने वाली वस्तुओं के लिए समय क्रमशः कितना मान लें, t1 और t2 अगर मान लें तो t1 बाई टी टू आपका हो जाएगा रूट में आपका h1 बाई एच टू. क्यों? क्योंकि यहाँ पे t की वैल्यू रूट एच है, तो t1 की वैल्यू भी रूट एच वन होगा और t2 की वैल्यू भी रूट एच टू होगा, तो इन दोनों का कंबाइंड रूट हम लगा देंगे तो रूट में H one by H two होगा, जो कि आपका आंसर यही है ऑप्शन नंबर सी।
तो ये वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्प की हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।